कूदेव जो पीएससी मा होगे बाबा। दिन रात पढ़ना है मचाबो धमाल। काबर ले थसरे टेंशन, अरे काबर ले थसरे टेंशन, जब अफसर बन के तय करबे धमाल।
ये कैसे होगा सर?
आप सभी का आज की इस कक्षा में स्वागत है। हम पदार्थ की अवस्थाओं और पदार्थ क्या होता है ये सारी चीजों को हम देख चुके थे। आज जो हमारा टॉपिक है वो पदार्थों के पृथक्करण से है। आखिर पृथक्करण का मतलब क्या होता है? पृथक्करण का अर्थ ये होता है कि किसी अनुपयोगी पदार्थों से उपयोगी पदार्थों को पृथक करना या उपयोगी पदार्थों से अनुपयोगी पदार्थों को पृथक करना। जैसे अगर आप चाय बनाते हो तो चाय बनने के आप के बाद आप क्या करते हैं, चाय छन्नी से चाय पत्ती को पृथक करते हो या जो अदरक या जो भी चीजें होती हैं जिसका चाय बनने के बाद उपयोग नहीं होता है आप उन्हें अलग करते हो। अगर आप आटा गूंथते हो तो आटा गूंथने से पहले आप आटे से जो निकलता है उसे हम क्या बोलते हैं, भूसा टाइप का निकलता है, चोकर भी उसे बोलते हैं, उसे आप चाय छन, चाय जो चाल छन्नी होती है, आटा छलनी, उसके द्वारा आप क्या करते हैं, उसे पृथक करते हैं। तो ये क्या है, अलग करने की जो विधियां होती हैं उसे ही हम पृथक्करण की विधियां कहते हैं। आपके धरती पर ऐसे बहुत सी चीजें हैं जिनका उपयोग करने के लिए सबसे पहले आप क्या करते हैं, पृथक्करण की विधियां अपनाते हैं, उन्हें आप अलग करते हैं। एक एक करके हम सारी विधियों को समझने का प्रयास करेंगे। पदार्थों का पृथक्करण अगर हम इसकी बात करें तो प्रतिदिन हम जिन पदार्थों का उपयोग करते हैं वे चीज उनमें बहुत सारे मिश्रण होते हैं। क्लियर हुआ कि हम प्रतिदिन जिन पदार्थों का उपयोग करते हैं वो पदार्थ जो होते हैं वो बहुत सारे चीजों से मिलकर बने होते हैं, वो बहुत सारी चीजों का मिश्रण होते हैं जो दो या दो से अधिक पदार्थों से मिलकर बने होते हैं। इनमें से कुछ अनुपयोगी होते हैं तो कुछ हमारे लिए उपयोगी। इन मिश्रणों से अनुपयोगी पदार्थों को अलग कर दिया जाता है ताकि उपयोगी पदार्थों को संरक्षित किया जा सके, ताकि उसका उपयोग किया जा सके। तो यही क्या कहलाता है आपका पृथक्करण का विधि। पृथक्करण का मतलब ही होता है कि अलग करना।
जैसे एक एग्जाम्पल और ले सकते हैं कि आप क्या कर रहे हैं, आप पी रहे हैं शरबत, मान लेते हैं ये हमारा ग्लास है। अब आपने शरबत पीने के लिए क्या किया, इसमें आपने पानी डाला, शक्कर डाला, बर्फ डाला और नींबू भी डाला। लेकिन जो नींबू का बीज होता है आप उसको क्या करते हो, शरबत से पृथक कर देते हो। क्यों? क्योंकि नींबू का जो बीज है वो आपके लिए उपयोगी नहीं है, बल्कि वो क्या है, अनुपयोगी है। तो इस प्रकार ये होती है आपकी पृथक्करण की विधियां। ये तो हो गया पृथक्करण का परिभाषा। लेकिन जरूरी नहीं है कि आप सारी चीजों को जो पृथक करते हैं, जो अलग करते हैं, वो एक ही विधियों के द्वारा करो। आप हर चीजों को अलग-अलग विधि के द्वारा अलग करते हो, तो इन्हीं विधियों को हम समझने का प्रयास करेंगे। आगे पॉइंट देखेंगे, इस प्रकार पृथक करने की प्रक्रिया को पृथक्करण कहा जाता है। तो ये किसकी परिभाषा हो गई, ये पृथक्करण की परिभाषा हो गई। अगला पॉइंट है, पदार्थों के भिन्न भिन्न मिश्रण का पृथक्करण भिन्न भिन्न प्रकार से किया जाता है। जैसे ठोस अवयवों के मिश्रण का पृथक्करण, ठोस और द्रव अवयवों के मिश्रण का पृथक्करण, द्रव और द्रव अवयवों के मिश्रण का पृथक्करण। बहुत सारी ऐसी चीजें होती हैं जिसमें हम कभी-कभी क्या करते हैं, ठोस से द्रव को या द्रव से द्रव को या ठोस से ठोस को हम अलग करते हैं। ये उसी की बात कर रहे हैं, यहाँ पर पदार्थ की अवस्थाओं को बता रहे हैं जो हम पिछली कक्षा में पढ़ चुके हैं। आप सभी ने देखा कि जो पदार्थ की अवस्था होती है वो तीन रूपों में होती है, द्रव, ठोस और गैस। पृथक्करण की हम विधियों की बात करें तो सबसे पहला विधि क्या है आपका, हस्तचयन। हस्तचयन में क्या होता है, हैंड सिलेक्शन। इसमें आप क्या करते हैं, इसमें आप चीजों को हाथों से निकालते हैं। जैसे हम कह सकते हैं कि आप देखते होंगे कि माता थाली में क्या लेती हैं, चावल लेती हैं या गेहूं लेती हैं या कोई भी ऐसा आ, ले सकते हैं हम लोग अनाज लेती है, उसमें से क्या करती है, कंकड़ पत्थर को अलग करती है। तो ये क्या हस्तचयन है। इसमें हम क्या करते हैं, जो कंकड़ पत्थर या जो धूल कण होते हैं उन्हें हम उसमें से अलग करते हैं। आप चावल देखेंगे तो उसमें से धान भी मिलता है, तो उसे हम क्या करते हैं, अलग करते हैं। तो ये क्या है, हस्तचयन की प्रक्रिया है, जिसे हम क्या कहते हैं, हैंड सिलेक्शन भी कहते हैं या हैंड कीपिंग भी कहते हैं। दूसरी जो प्रक्रिया है उसे हम क्या कहते हैं, अवसादन कहते हैं, सेडिमेंटेशन कहते हैं। इसमें हम क्या करते हैं, रेत को अलग करते हैं, किससे, पानी से। अगर हम पानी लें, पानी में हम रेत को रख दें थोड़ी देर के लिए, तो रेत क्या होता है, पूरा नीचे बैठ जाता है। साथ ही अगर आप चावल दाल धोते होंगे तो आप नोटिस करते होंगे, जैसे मान लीजिए ये आपने क्या है, आपका ये गंजी है, ठीक है, आपने इसमें क्या किया, चावल आपने रखा है। अब आप क्या करते हैं, चावल को जब धुलते हैं तो उसमें पानी डाल देते हैं और थोड़ी देर के लिए उसे छोड़ देते हैं, तो जो चावल रहता है वो नीचे चला जाता है और जो अनावश्यक चीजें होती हैं वो ऊपर आ जाता है और उसे आप क्या करते हैं, निथार लेते हैं। तो ये क्या है, ये सब विधियां हैं, आप इनको समझेंगे।
अगला विधि है थ्रेशिंग। थ्रेशिंग में क्या किया जाता है, ये किसानी में मुख्य रूप से देखने को मिलता है। इसमें दानों को पृथक किया जाता है। एक एक करके समझेंगे, अभी पॉइंट्स देखिए। तीसरी विधि क्या है आपकी, थ्रेशिंग हो गई। चौथा है आपका निस्तारण, पांचवा निष्पादन, निश्चयन और सातवां आपका चालन। चालन का मतलब क्या है कि आप चलनी से जो चालते हो, जैसे आप आटा चालते हो, कभी-कभी आप देखते होंगे कि जो घर बनते हैं उसमें ना रेत को डाला जाता है चलनी में और बारीक रेत को निकाला जाता है हाथ से ऐसे ऐसे करके, तो जो जाली के बाहर जो होता है वो बारीक कण होता है, तो उसी का हम प्रयोग करते हैं और जो चलनी में बच जाता है उसे हम फेंक देते हैं। तो ये भी चालन की क्या है, एक विधि है। समझेंगे सबसे पहले विधि से। सबसे पहला जो विधि है वो है आपका हस्तचयन, जिसे हम कहते हैं हैंड सिलेक्शन। इसे सुधार लेंगे, यहाँ पर ई होगा, ठीक है, यहाँ पर स्पेलिंग प्रॉब्लम है, इसे सुधार लेंगे। चलिए, इस विधि में हाथों का प्रयोग किया जाता है। देखिए आप देख सकते हैं यहाँ पर एक माता है जो क्या कर रही है, सूपा लेकर बैठी है, राइस विथ स्मॉल स्टोन्स। इसमें ये क्या कर रही है, राइस के साथ जो स्मॉल स्टोन्स है, जैसे आपके कंकड़ पत्थर है, उनको हाथ से क्या कर रही है, अलग कर रही है, पृथक कर रही है। तो इस विधि को हम क्या कहते हैं, इसे हम कहते हैं हस्तचयन या हैंड सिलेक्शन कहते हैं। दूसरा पॉइंट है, हस्तचयन की इस विधि का उपयोग गेहूं, चावल तथा दालों से कुछ बड़े मिट्टी के कणों, पत्थर तथा भूसे को पृथक करने के लिए किया जाता है। तो याद रखिएगा, एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है, यहाँ से सवाल बनते हैं। पृथक्करण की जो विधियां है, इंपॉर्टेंट टॉपिक है, यहाँ से सवाल देखेंगे आप। प्रीवियस ईयर, प्रीवियस ईयर जब आप उठाकर देखेंगे ना, तो यहाँ से सवाल देखने को मिलते हैं। तो ये पहली विधि क्या हो गई, पहली विधि होगी आपकी हैंड सिलेक्शन। इसमें आप क्या करते हैं, हाथों से चयन करते हैं, जो अनुपयोगी होगा उसे आप हाथों की प्रक्रिया के द्वारा निकाल कर फेंकेंगे। आप बहुत अच्छे से जानते होंगे क्योंकि आप जिस नगर कस्बों में रहते हैं वहां पर ये सारी चीजें कॉमन है, देखने को मिलती है। अगली जो विधि है आपकी वो क्या है, थ्रेशिंग। अब थ्रेशिंग को हम समझेंगे, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। अक्सर जो सवाल बनते हैं ना वो थ्रेशिंग से ही बनते हैं। अब आप देखिए यहाँ पर क्या है, ये जो मशीन है इसे हम क्या कहते हैं, थ्रेशिंग मशीन कहते हैं। इससे हम क्या करते हैं, जो पके हुए दाने होते हैं ना उन्हें हम अलग करते हैं, निकालते हैं। तो इसके लिए दो चीजों का प्रयोग करते हैं, या तो मशीन का प्रयोग करते हैं या तो पटक पटक के क्या करते हैं, इससे दाना निकालते हैं। आप देख सकते हैं ये क्या है आपका, ये चारा वगैरह रखा हुआ है, इससे पटक पटक के व्यक्ति क्या कर रहे हैं, दाने को अलग कर रहे हैं। तो ये विधि क्या कहलाती है, ये विधि कहलाती है आपकी थ्रेशिंग विधि कहलाती है। चलिए कुछ पॉइंट्स के द्वारा समझेंगे। पहला पॉइंट है कि कृषि की वह प्रक्रिया, कृषि की, कृषि की वह प्रक्रिया जिसमें कटी फसल की फलियों से दाने को क्या किया जाता है, विमुक्त किया जाता है। जैसे आप एग्जाम्पल देख सकते हैं, इसमें कटी हुई फसल से क्या किया जा रहा है, दाने को पृथक किया जा रहा है। इसमें भी मशीन का प्रयोग आप कर सकते हैं। तो ये दो चीजों का मुख्य रूप से उपयोग होता है। दूसरा पॉइंट है, यह कटाई एवं ओसौनी, ठीक है, ओसनी की विधि है। मतलब कटाई, जब हम काटते हैं और अनाज साफ करते हैं, उन दोनों के बीच की प्रक्रिया क्या है आपकी, थ्रेशिंग है।
इस क्रिया में कटी फसल को किसी प्रकार इतना झकझोरा जाता है कि उसके पके दाने अलग हो जाए। यहाँ पर इस इमेज की बात की जाती है कि कटी हुई कोई फसल है उसको इतना ज्यादा झकझोरा जाता है कि पका हुआ जो आपका अनाज है, जो दाना है, वो क्या हो जाए, पृथक हो जाए, अलग हो जाए। तो इसका उपयोग हम क्या करते हैं, इसमें करते हैं। तो थ्रेसिंग ऐसी विधि है। हमने पढ़ा था ना कि हमारी धरती पर ऐसी बहुत सारी चीजों हैं, चीजें हैं जिनका पृथक करना बहुत ज्यादा आवश्यक है। बिना पृथक करे हम उसका इस्तेमाल नहीं कर सकते, लेकिन उनको पृथक करने के लिए हम एक ही विधि का प्रयोग नहीं कर सकते। तो क्या कर रहे हैं हम, अलग-अलग विधियों के द्वारा हम अलग-अलग रूपों में चीजों का पृथक्करण कर रहे हैं। तो हमने दो विधि देखा। सबसे पहले हम हस्तचयन देखे। हस्तचयन के द्वारा हम क्या करते हैं, घर में हमारे जो भी अनाज होते हैं अगर उसमें कंकड़ पत्थर कुछ आ जाते हैं, भूसा वगैरह, तो हम उसे हाथ से छांटते हैं, जिसे हम हस्तचयन कहते हैं। दूसरा हमने थ्रेसिंग देखा। थ्रेसिंग में क्या करते हैं, थ्रेसिंग में पके हुए जो फसल होते हैं, जो दाने होते हैं, उसको पटक पटक कर क्या करते हैं, दानों को अलग किया जाता है। किससे, फसल से। और आपका एक थ्रेसिंग मशीन होता है, ये भी क्या करता है, आपके जो फसल होते हैं उससे दाने को अलग करता है। चलिए अगला विधि देखेंगे। अगला विधि है आपका निष्पावन, जिसे हम क्या कहते हैं, विनोइंग कहते हैं। अब इसमें क्या कहते हैं, आप इमेज के थ्रू ही समझ सकते हैं कि हम क्या करते हैं, इसमें ऊंची जगह पर खड़े हो जाते हैं और जो भूसा होता है, क्योंकि हम क्या करते हैं, काट काट के बारीक बारीक रख लेते हैं। अब अनाज और भूसा क्या हो गया, जैसे हमने क्या किया, थ्रेसिंग किया, ठीक है, हम पटके, आपका क्या हो गया, दाना आ गया, साथ में कभी-कभी भूसा भी आ जाता है। तो हम क्या करते हैं, दाने से भूसा को अलग करने के लिए ऊंचाई पर खड़े हो जाते हैं और हवा का झोंका जिस दिशा में होता है वहां पर हम ऐसे ऐसे करते हैं। उससे क्या होता है, जो भूसा होता है हल्का होने के कारण दूर फेंकाता है और दाना भारी होने के कारण नीचे ही गिर जाता है, जैसा कि आप इमेज में देख रहे हैं। तो ये कौन सी विधि कहलाती है, ये आपकी निष्पावन विनोइंग की विधि कहलाती है। हवा की सहायता से धूल के कणों को अलग करने की प्रक्रिया को विनोइंग कहा जाता है। साधारणतः किसान इस विधि का उपयोग हल्के भूसे को भारी अन्य कणों से पृथक करने के लिए करते हैं। अनाज और भूसी के मिश्रण को ऊंचाई से गिरने दिया जाता है, जैसा कि आप इमेज में देख रहे हैं, ये कोई सा अनाज है हमारा, ठीक है। तो हम क्या कर रहे हैं, और ये जो हवा में उड़ रहा, उड़ता हुआ आपको दिख रहा है, ये क्या है, आपका भूसा है, क्योंकि भूसा हल्का होता है तो वो हवा के झोंके के कारण उड़ जाता है और जो अनाज होता है वो भारी होता है, इसलिए वो क्या होता है, जमीन पर ही गिर जाता है, जैसा कि आप इमेज पर देख रहे हैं। तो ये बहुत अच्छी विधि है, इसे हम देसी विधि कहते हैं। इसमें किसी भी प्रकार के मशीन का उपयोग नहीं हो रहा है, बल्कि इसे बहुत ही तर्क से बनाया गया है। और क्या किया जा रहा है, भूसा को आपके जो अनाज है उससे अलग किया जा रहा है। ये भी आप अपने घर में देखे होंगे, क्योंकि ये सारी चीजें घर में लगभग होती रहती है। गांव में अक्सर ये चीजें देखने को मिलेंगी आपको।
अगली जो विधि है उसे हम क्या कहते हैं? उसे हम कहते हैं चालन, शिविंग। क्या होता है ये? तो ये सिविंग ये होता है कि आप इमेज के थ्रू देख सकते हैं, हम आटा से चोकर को अलग करते हैं। जैसे आप लोग देखते होंगे चोकर भी कहते हैं, कुछ लोग भूसा भी कहते हैं, तो हमारे यहाँ क्या कहते हैं, आटा को चोकर कहते हैं, तो मुझे ये नाम पता है। तो आटा से हम क्या करते हैं, जब चोकर को अलग करते हैं, भूसा टाइप का जो दिखता है ना आप लोगों को, जिसको गाय को खिला जाए खिलाया जाता है, तो ये जब गेहूं जब बारीक नहीं पीसा होता है उसका ही पार्ट होता है। तो ये क्या है, आपका आटा है। हम आटा गूंथने से पहले क्या कर रहे हैं, इसको बारीक बारीक चालने के लिए चलनी का प्रयोग कर रहे हैं। तो ये बचा कुचा भूसा जो होगा इसी में रह जाएगा। साथ ही इसका प्रयोग आप क्या किसमें कर सकते हो, जैसे आप घर बना रहे हो तो इसमें क्या है, ये आपके रेत रखे हुए हैं, इसमें भारी कण भी मौजूद है, बड़े कण भी मौजूद है। तो आप क्या करें, चालनी की प्रक्रिया के द्वारा इसमें आप डालते हैं और हाथ से ऐसे ऐसे करते हैं, हाथ से ऐसे ऐसे, या आप इसका भी प्रयोग कर सकते हैं। तो उसके द्वारा जो बारीक रेत के कण होंगे वो क्या होंगे, नीचे गिर जाते हैं। तो इसके द्वारा एस इससे रिलेटेड जो भी चीजें होंगी ना, उसके लिए आप इस विधि का प्रयोग कर सकते हैं, जिसे हम क्या कहते हैं, चालन की विधि कहते हैं। अगला जो प्रक्रिया है अवसादन। पांचवी विधि क्या है, पांचवी विधि क्या है आपका अवसादन, इसे हम सेडिमेंटेशन कहते हैं। क्या होता है ये, तो किसी तरल में उपस्थित कणों का जमीन पर आकर बैठ जाना अवसादन, सेडिमेंटेशन या तलछटीकरण कहलाता है। याद रखिएगा, अगर एग्जामिनर अवसादन का नाम ना देकर तलछटीकरण दे दे तो आप कंफ्यूज नहीं होइएगा। अवसादन को ही सेडिमेंटेशन और तलछड़ीकरण कहते हैं। क्यों? क्योंकि इसमें जो आपके कण होते हैं, जैसे आप कोई द्रव ले रहे हो, ठीक है, उसमें जो कण होंगे ना वो जमीन नीचे तली में आकर क्या होते हैं, बैठ जाते हैं। जब जल में रेत जैसे अविलय पदार्थ मिले हों तो मिश्रण को एक बर्तन में डालकर थोड़ी देर के लिए रख दो, रेत नीचे बैठ जाएगी। इस क्रिया को अवसादन कहते हैं। ये क्या है, आपको, आप चाहें तो प्रैक्टिकल भी कर सकते हैं कि आप एक बाल्टी लें, बाल्टी में आप क्या करें, पानी भरें और उसमें रेत डाल दें। थोड़ी देर बाद आप देखेंगे कि रेत जो होगा वो जमीन में, मतलब जो तली होगी उसमें बैठ जाएगा। तो इस प्रक्रिया को हम क्या कहते हैं, अवसादन कहते हैं। पकाने से पूर्व चावल और दाल आदि को इन विधियों के द्वारा ही जल में घोलकर पृथक किया जाता है। हम क्या करते हैं, कोई सा बर्तन लेते हैं, ठीक है, कोई बर्तन लिए, इसमें हम क्या करते हैं, पानी भर देते हैं, फिर हम उसमें चावल दाल को मिला देते हैं। तो चावल दाल को जब हम मिला देते हैं, थोड़ी देर बाद देखते हैं कि चावल दाल नीचे तली में बैठ जाता है। फिर हम पानी को निथार लेते हैं, निकाल लेते हैं। तो ये भी अलग विधि है। फिलहाल हम ये देखेंगे कि इसमें जब हम चावल या दाल को डालते हैं पानी में तो नीचे तली में बैठ जाता है, जिसे हम क्या कहते हैं, अवसादन कहते हैं।
ये रहा अवसादन का एक एग्जाम्पल। इसमें आप देख सकते हैं कि इसमें क्या किया गया, रेत को डाला गया और ये रेत क्या हुआ, नीचे तली में बैठ गया। तो ये क्या है, आपकी अवसादन की एक प्रक्रिया है जिसे हम सेडिमेंटेशन कहते हैं। और दूसरा हम क्या कहते हैं, दूसरा हमने देखा कि इसे हम तलछटीकरण कहते हैं। क्लियर हुआ? सेडिमेंटेशन, अवसादन और तलछटीकरण एक ही नाम है। डिसॉल्विंग एक्सपेरिमेंट याद रखिएगा, आप जब नमक शक्कर को पानी में मिलाते हैं वो डिसॉल्व हो जाते हैं, घुल जाते हैं, लेकिन आपका जो रेत होता है वो नहीं घुलता है। जैसे आप देखिए यहाँ पर आपने रेत लिया, ठीक है, फिर आप उसको वाटर के साथ मिलाए तो आप देखेंगे कि इसमें कोई सोल्यूशन नहीं बना, जो रेत था वो नीचे बैठ गया और पानी ऊपर रह गया। लेकिन जब आप क्या करेंगे, शुगर लेते हैं, आप शक्कर लेते हैं पानी के साथ, तो शुगर और पानी को मिलाते हैं तो शुगर सोल्यूशन बन जाता है, शरबत बन जाता है, ठीक है। तो ये आप देख चुके हैं कि जो रेत होता है वो पानी के साथ नहीं मिलता, ये दोनों क्या होते हैं, अलग होते हैं, पृथक होते हैं। हम जब मिश्रण पढ़ रहे थे ना तो हमने बहुत अच्छे से इसको देखा था। ये क्या है, ये वही है, आप लोग जो अवसादन देख रहे थे ना, इसमें हम चावल को क्या करते हैं, थोड़ी देर के लिए पानी में डाल देते हैं तो चावल नीचे बैठ जाता है, फिर हम पानी को निथार देते हैं। इसकी भी एक प्रक्रिया होती है, इसे समझेंगे। अगला है आपका निस्तारण और निथारना। बिल्कुल, ये जो निथारने की प्रक्रिया मैं बोल रही थी ना, ये भी एक क्या है, पृथक करने की एक विधि है, समझेंगे। जब पंकिल जल को पूरी रात एक बाल्टी में रखा जाता है तो अशुद्धियां तली पर बैठ जाती। पंकिल जल मतलब जब उसमें कोई चीजें मिली हो, कई सारी चीजों का मिश्रण हो। जब पंकिल जल को पूरी रात एक बाल्टी में रखा जाता है तो अशुद्धियां तली पर बैठ जाती हैं। इसके पश्चात स्वच्छ जल को ऊपर से पृथक कर लेते हैं। इसमें उपयोग होने वाली पृथक्करण की प्रक्रिया को निस्तारण या निथारना कहते हैं, या क्या कहते हैं, डिकेंटेशन कहते हैं। निस्तारण डिकेंटेशन की प्रक्रिया में अवसादित पदार्थ को छेड़े बिना ऊपर से द्रव को किसी दूसरे पात्र, पात्र में डाल लिया जाता है। इसका मतलब क्या है, अवसादित पात्र जो पदार्थ है, इसका मतलब क्या है कि अवसादित में हम छेड़ते हैं, लेकिन इसमें क्या करते हैं, हम पदार्थ को पानी में डाल देते हैं और जैसा का तैसा छोड़ देते हैं। फिर थोड़ी देर बाद हम क्या करते हैं, पानी को उसमें से निथार लेते हैं, तो जो आपका अशुद्ध पदार्थ होता है वो क्या होता है, बाहर हो जाता है। क्लियर हुआ? ये देखिए आपका ये है आपका सेडिमेंटेशन का एक एग्जाम्पल हम लोग जो पढ़ रहे थे। और इसमें क्या करते हैं, बीकर लेते हैं, वाटर लेते हैं और आपका सैंड यहाँ पर रेत का कर लेते हैं, तो ये रेत जो है वो नीचे बैठ गई। ये तो अलग है, सेडिमेंटेशन की प्रक्रिया है। लेकिन हम बात कर रहे हैं किसकी, डिकेंटेशन की। तो इसमें हमने कोई सेडिमेंट्स को मिलाया और ये क्या है आपका क्लियर वाटर है। तो इसमें क्या करते हैं, थोड़ी देर के लिए हमने क्या किया, वाटर और सेडिमेंट को साथ में रखा, कुछ देर के लिए हम छोड़ दिए, उसके बाद सेडिमेंट क्या हो गया, पूरी तरह से नीचे बैठ गया और जो प्योर वाटर था वो ऊपर ही रह गया। तो हम क्या किए, जो क्लीन वाटर था, प्योर वाटर था, इसको हम छान लिए। तो यही क्या है आपका, यही आपका डिकेंटेशन, ठीक है, जिसे हम निस्तारण कहते हैं।
फिल्ट्रेशन आप सभी जानते हैं, फिल्ट्रेशन क्या होता है? जब हम चीजों को फिल्टर करते हैं, फिल्टर करने की कई सारी विधियां हैं। विधियां हम कह सकते हैं बहुत ज्यादा उपयोग किया जाता है। जैसे आप देखते होंगे कि आप पानी पीते हैं, उसके लिए भी आप फिल्ट्रेशन का उपयोग करते हैं। आप देखते हैं ना कई सारे मशीन आते हैं जिसके थ्रू आप पानी को शुद्ध रूप में ग्रहण करते हैं, पीते हैं। दूसरी चीज कि आप क्या कर रहे हैं, जैसे आप तेल, तेल का भी क्या होता है, फिल्ट्रेशन होता है। ऐसा तो नहीं है कि जब आप तेल को, जैसे सरसों, सरसों से जब आप तेल निकालते हैं तो ऐसा तो नहीं कि सीधा वो बॉटल में आ जाता है, उसका भी तो फिल्ट्रेशन किया जाता है, तभी तो वो शुद्ध होकर आता है। तो ऐसी बहुत सारी प्रक्रिया है जिसका हम प्रयोग करते हैं। ध्यान देंगे, द्रव से ठोस अशुद्धियों को अलग करने की विधि है। इसके लिए इस विधि में सामान्यतः छन्नी, कपड़े के टुकड़े या फिल्टर पत्र का उपयोग किया जाता है। पानी, रसायन और फार्मास्यूटिकल्स जैसी चीजों को साफ, शुद्ध और दूषित पदार्थों से मुक्त रखने के लिए निस्पंदन बेहतर क्या है, बेहद महत्वपूर्ण है। निस्पंदन का मतलब क्या होता है, फिल्ट्रेशन होता है। निस्पंदन से सवाल देखने को मिलते हैं। यदि यह निस्पंदन नहीं होता तो हमारे आसपास सुरक्षित पेयजल नहीं होता। आप जो पेयजल पीते हैं ना, वो फिल्ट्रेशन निस्पंदन के कारण ही होता है, जिसमें जो अशुद्धियां होती हैं वो वहीं पर रुक जाती हैं और पेयजल को हम ग्रहण करते हैं। आप लोग देखते होंगे आपकी यूनिवर्सिटी, कॉलेज, कोचिंग में लगा रहता है, क्योंकि यह तलछट, रेत, बजरी, कार्बन और अन्य निलंबित कणों को क्या करता है, खत्म करने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है। कौन? आपका फिल्ट्रेशन, निष्पंदन। अगला जो है वो आपका क्या है, इवापोरेशन है, जिसे हम वाष्पन कहते हैं। इसमें होता क्या है, इसमें होता ये है कि किसी द्रव के कणों का गैस में परिवर्तित होना, ये क्या कहलाता है, वाष्पन कहलाता है या इवापोरेशन कहलाता है। अब आप इमेज से देखिए कि ये क्या है, आपका कोई समुद्र है, ठीक है। अब यहाँ पर जो द्रव के कण हैं वो क्या हो रहे हैं, गैस में परिवर्तित हो रहे हैं। इसी को ही हम क्या कहते हैं, इवापोरेशन कहते हैं। और किसकी उपस्थिति में, सूरज की उपस्थिति में। याद रखिएगा, जहां जहां पानी होगा और वहां टेम्परेचर अधिक होगा, वहां पर वाष्पन की प्रक्रिया, इवापोरेशन का जो प्रोसेस होगा वो निश्चित रूप से होगा। वाष्पन, इवापोरेशन, जल को उसके वाष्प में परिवर्तित करने, परिवर्तित करने की जो प्रक्रिया होती है उसे हम क्या कहते हैं, वाष्पन कहते हैं। जहां पर जल होता है वाष्पन की प्रक्रिया निरंतर होती रहती है। तो यहाँ पर हमने क्या देखा, यहाँ पर हम देखा है कि यहाँ पर क्या आपका जल है और जल के जो द्रव के जो आपके कण हैं वो क्या हो रहे हैं, गैस में परिवर्तित हो रहे हैं। चलिए लाइट गोल हो गया है, पर इस क्लास को हम कंप्लीट करेंगे। हम वाष्पन देख रहे थे। अब हमारा जो अगला है वो क्या है, संघनन है। संघनन जिसे हम क्या कहते हैं, कंडेंसेशन कहते हैं, ठीक है। कंडेंसेशन क्या होता है, कंडेंसेशन तो देखेंगे कि गैस से द्रव बनने की परिघटना को सबसे पहले याद रखिएगा, एक अंतर याद रखिएगा। अगर आपका द्रव से आपका द्रव से अगर गैस बन रहा है, द्रव से क्या बन रहा है आपका, गैस बन रहा है, तो उस प्रक्रिया को हम क्या कहते हैं, उस प्रक्रिया को हम वाष्पन कहते हैं या इवापोरेशन कहते हैं। लेकिन जब आपका गैस से क्या बन रहा है, द्रव बन रहा है, गैस से आपका द्रव बन रहा है, तब हम उस प्रक्रिया को संघनन कहते हैं या कंडेंसेशन कहते हैं। अब समझेंगे यहाँ पर, चलिए हमारा लास्ट टॉपिक है, इसको कंप्लीट करेंगे। संघनन, गैस से द्रव बनने की परिघटना को संघनन कहते हैं। ये वाष्पन के विपरीत है। वाष्पन में क्या होता है कि वाष्पन में आपका द्रव से गैस बनता है, लेकिन संघनन में गैस से द्रव बनता है। तो ये क्या हो गई आपकी वाष्पन की प्रक्रिया हो गई। संघनन के बाद वायुमंडल की जल वाष्प या आर्द्रता निम्नलिखित में से एक रूप में परिवर्तित हो जाती है, जैसे ओस, कोहरा, तुषार एवं बादल। ये क्या है आपका ओस है। ओस ऐसे दिखता है ना हमें, आप देखेंगे पत्तियों में दिखता है, घास में दिखता है, तो ये क्या है आपका ओस है। कोहरा आप देखते हैं जब कोहरा छाता है तो आप लोगों को सूरज की रोशनी दिखाई नहीं देती है। और बादल, जब बादल छाया रहता है तो वो भी क्या है आपके संघनन की ही एक प्रक्रिया है। तो यहाँ पर हमने क्या देखा, यहाँ पर हमने आपका क्या कह सकते हैं हम लोग पृथक्करण की कुछ विधियों को हम समझे। संघनन और वाष्पन बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, इस चीज को ध्यान रखिएगा। क्लास खत्म करने से पहले एक बार फटाफट रिवीजन कर लेते हैं कि हमने पढ़ा क्या क्या है। चलिए, सबसे पहले हमने क्या देखा, सबसे पहले हम पदार्थों का पृथक्करण देखे, जिसमें हमने समझा कि प्रतिदिन हम जिन पदार्थों का उपयोग करते हैं उन चीजों में क्या होता है आपका किसी न किसी रूप में कुछ ना कुछ पदार्थ मिक्स होता है, जिसे हम मिश्रण कहते हैं। और हम मिश्रण का हमेशा उपयोग नहीं कर सकते क्योंकि उस मिश्रण में कुछ उपयोगी पदार्थ होते हैं और कुछ अनुपयोगी। तो उपयोगी पदार्थों से अनुपयोगी पदार्थों को अलग करने की जो प्रक्रिया होती है उसे हम क्या कहते हैं, उसे हम पृथक्करण कहते हैं। तो हमने देखा कि भिन्न भिन्न पदार्थों का जो पृथक्करण होता है वो भिन्न भिन्न रूपों में होता है। क्लियर हुआ? अब हमने सबसे पहला विधि कौन सा देखा, हमने सबसे पहला विधि जो देखा वो हस्तचयन, हैंड सिलेक्शन देखा। इसमें हम क्या करते हैं, इसमें हमने देखा कि इसमें हम हाथों के प्रयोग के द्वारा अनाजों से जो कंकड़ पत्थर, जो छोटे छोटे कण होते हैं उन्हें हम अलग करते हैं। तो ये कौन सी विधि हो गई, ये अनाज से कंकड़ पत्थर को अलग करने की विधि हो गई। दूसरा हमने क्या देखा, दूसरा हमने थ्रेशिंग देखा। थ्रेशिंग में हमने क्या समझा कि आपका जो फसल था उससे पके हुए जो अनाज है, जो दाने हैं, उनको अलग करने की प्रक्रिया थ्रेशिंग कहलाती है। इसमें अनाज को क्या किया जाता है, आपका जो फसल है उसको जोर जोर से पटका जाता है ताकि अनाज को पृथक कर लिया जाए। उसके उपरांत क्या होता है, उसके उपरांत ये पॉइंट्स है, आप देखते चलेंगे। कृषि, कृषि की वह प्रक्रिया जिसमें कटी फसल की फलियों से दाने को विमुक्त किया जाता है वो क्या कहलाता है आपका, थ्रेशिंग कहलाता है। और उसके बाद जब हम थ्रेशिंग कर लेते हैं तो थ्रेशिंग के बाद भी उसमें क्या रहता है आपका, कुछ भूसा रहता है अनाज में जो मिला हुआ होता है। तो अनाज से भूसा को अलग करने के लिए हम क्या करते हैं, निष्पावन या किस विधि का प्रयोग करते हैं, तो हम लोग विनोइंग विधि का प्रयोग करते हैं, जिसके कारण क्या होता है, अनाज और भूसा अलग हो जाता है, पृथक हो जाता है। ठीक, क्लियर हुआ? तो ये हो गई विनोइंग, निष्पावन की प्रक्रिया। फिर हमने समझा कि चालन भी एक प्रकार की विधि है जिसके माध्यम से हम बारीक कणों को क्या करते हैं, बड़े कणों से अलग करते हैं। तो ये क्या हो गई आपकी चालन, आटा चलनी हो गया, आप लोग रेत को अलग करते हो। फिर हमने देखा अवसादन, सेडिमेंटेशन। अगर हम एक बाल्टी में क्या करें, रेत को डाल दें तो थोड़ी देर बाद देखते हैं कि रेत जो होता है वो तल में बैठ जाता है, जिसे हम क्या कहते हैं, सेडिमेंटेशन कहते हैं। फिर हमने क्या समझा, ये हमने देखा ये सेडिमेंटेशन का क्या है एग्जाम्पल है, जिसमें आप देखिए कितना बढ़िया पानी साफ दिख रहा है, इसमें जो रेत है वो नीचे बैठ गया है, मतलब इसके द्वारा हम क्या करते हैं, शुद्ध जल को बाहर निकाल सकते हैं। फिर हमने देखा कि ये क्या होता है, डिसॉल्व होता है कि नहीं होता, इस प्रक्रिया को हम समझ रहे थे। तो जो आपका रेत होता है वो पानी में कभी डिसॉल्व या घुलनशील नहीं होता है। ठीक, तो ये इमेज भी हम देख रहे थे कि इसमें हम क्या करते हैं, इसमें हम पानी को अलग करते हैं। फिर हमने देखा निस्तारण, निथारना। जब पंकिल जल होता है उसमें क्या करते हैं, उसको पूरी रात जब हम रखते हैं तो अशुद्धियां क्या होती है, नीचे बैठ जाती हैं। जब अशुद्धियां नीचे बैठ जाती है तो जो शुद्धियां होती हैं उसको हम क्या कर लेते हैं, निथार लेते हैं, अलग कर लेते हैं। जैसे आपका ये है, आप देख सकते हो जैसे हमने क्या किया, थोड़ी देर के लिए हमने सेडिमेंट्स और पानी को अलग रख दिया, थोड़ी देर बाद सेडिमेंट क्या हो गया, नीचे बैठ गया और शुद्ध पानी को हम निथार लिए। उसके पहले जो प्रक्रिया थी उसमें हमने पहले उसको वैसे ही सिंपली रखा था, अब हम निथार लिए, तो ये प्रक्रिया क्या कहलाती है, निथारने की प्रक्रिया कहलाती है या डिकेंटेशन की प्रक्रिया कहलाती है। फिल्ट्रेशन आप सभी जानते हैं कि बिना फिल्टर वाटर आप नहीं पीते हैं, बिना वाटर का फिल्टर किए बिना आप नहीं पीते हैं। ऑयल का जो होता है, आप लोग फूड ऑयल जो यूज करते हैं उसका भी फिल्ट्रेशन होता है, बहुत सारी चीजों का फिल्ट्रेशन होता है। कुछ पॉइंट्स के थ्रू हमने समझा कि कई सारी अशुद्धियां होती हैं, द्रव में भी कुछ अशुद्धियां होती हैं जिसको हम द्रव से द्रव अलग करते हैं, ठोस में कुछ अशुद्धियां होती हैं जिसको हम अलग करते हैं। तो इन सब करने की जो अलग करने की जो विधियां हैं इनको ही हम क्या कहते हैं, इन्हीं को ही हम फिल्ट्रेशन कहते हैं। फिर हमने इवापोरेशन देखा, तो याद रखिएगा आपका द्रव से द्रव से गैस बनने की जो प्रक्रिया है वो क्या कहलाता है, वो आपका इवापोरेशन कहलाता है। लेकिन जब आपका गैस से द्रव बने, जब आप देखते हैं ना गैस से द्रव को बनते देखते हैं, तो ये क्या कहलाता है, यह आपका संघनन कहलाता है। ये प्रक्रिया क्या कहलाती है, आपकी संघनन की प्रक्रिया कहलाती है।
ये हो गया इवापोरेशन, द्रव से गैस का बनना, और ये हो गया आपका संघनन, जिसे हम कहते हैं गैस से द्रव का बनना। ये जस्ट क्या होता है, आपके वाष्पन के, इवापोरेशन के जस्ट उल्टा होता है। चलिए, तो हमने ये सारी चीजों को समझा। आज के लिए इतना ही। हमारा पदार्थों का जो पृथक्करण का टॉपिक था वो कंप्लीट हो गया है। कल हम मिलेंगे एक नए टॉपिक के साथ। Thank you.
अगर आप चाहते हैं अपने कैरियर को एक नई दिशा देना और सुनहरे भविष्य को साकार करना, तो जुड़िए कंपटीशन Community के साथ। आज ही हमारे वेबसाइट के कैरियर पेज पर विजिट करें अथवा डिस्क्रिप्शन बॉक्स पर दिए गए लिंक पर क्लिक करें। हमेशा आपके साथ टीम COCO।